Hello friends, welcome back in my channel. ये वीडियो रिपोर्ट एंड इंडेक्सेस का पार्ट टू है। अगर पार्ट वन आपने नहीं देखा तो प्लीज़ वो जाकर ज़रूर देख लें। सबसे पहले इस पर बात करते हैं हेनले पासपोर्ट सूचकांक। ये जारी करता है हेनले एंड पार्टनर्स। ये 2024 का सूचकांक है या फिर इंडेक्स है। इसमें जो इंडिया का रैंक है वो 82 है। इसमें पासपोर्ट का स्ट्रॉन्ग और वीकनेस दिखाया जाता है, यानी कि जिस कंट्रीज़ का पासपोर्ट सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा वो कुछ ज़्यादा ही कंट्रीज़ में विज़िट कर पाएगा पासपोर्ट पासपोर्ट की सहायता से, और जिस कंट्रीज़ का पासपोर्ट वीक रहेगा वो बहुत कम ही कंट्रीज़ को विज़िट कर सकता है पासपोर्ट की सहायता से। तो इसमें अगर इंडिया का रैंक देखें तो वो 82 है, यानी कि इंडिया का पासपोर्ट जो है वो बिरासी नंबर पे स्टैंड कर कर सकता है। तो इंडिया के पासपोर्ट से आप 62 कंट्रीज़ को विज़िट कर सकते हैं। अगर हम टॉप वन पोजीशन की बात करें तो इसमें टोटल छः कंट्रीज़ हैं और ये छः कंट्रीज कंट्रीज़ जो हैं वो अपने पासपोर्ट की सहायता से एक सौ चौरानवे कंट्रीज़ को विज़िट कर सकते हैं। सेकेंड नंबर पे टोटल चार कंट्रीज़ हैं। तो ये चार कंट्रीज़ जैसे कि Finland, Netherland, South Korea, Sweden, तो ये चार कंट्रीज़ जो है अपने पासपोर्ट की सहायता से एक सौ तिरानवे कंट्रीज़ को विज़िट कर सकते हैं। थर्ड पोजीशन पर टोटल पाँच कंट्रीज़ बनी हुई है, जैसे कि Austria, Denmark, Ireland, Luxembourg, United Kingdom. तो ये पाँचों कंट्रीज़ जो है, कंट्रीज़ के लोग जो हैं वो अपने पासपोर्ट की सहायता से एक सौ बिरानवे कंट्रीज़ का को विज़िट कर सकते हैं। तो जिस हिसाब से रैंकिंग आपका घटता जाता है उस हिसाब से आपका कंट्रीज़ भी घटते हुए क्रम में। अब हम अपने पड़ोसी देशों को देख लेते हैं, जिसमें चाइना जो है वो 62 नंबर पे है, यानी कि चाइना जो है अपने पासपोर्ट की सहायता से 88 कंट्रीज़ को विज़िट कर सकता है। श्रीलंका निन्यानवे नंबर पे है और ये अपने पासपोर्ट की सहायता से 44 कंट्रीज़ में विज़िट कर सकता है। नेपाल का पासपोर्ट का रैंक जो है वो 103 है और ये 40 कंट्रीज़ में विज़िट कर सकता है। पाकिस्तान का रैंक 106 है और ये 34 कंट्रीज़ में विज़िट कर सकता है। अफ़गानिस्तान का रैंक 109 है और ये लास्ट पायदान पे है और ये टोटल 28 कंट्रीज़ में विज़िट कर सकता है। अगला इंडेक्स है हमारा पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक, जिसको इंग्लिश में इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स भी बोलते हैं। ये 2022 का ही है। ये द्विवार्षिक सूचकांक होता है, यानी कि दो वर्ष में इसको एक बार निकाला जा, जाता है। जैसे अगर 2022 में इसको पब्लिश किया गया था तो अब इसको 2024 में पब्लिश किया जाएगा। इसके जो जारी करता है ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है और ये पार्टनरशिप करता है येल और कोलंबिया यूनिवर्सिटी से और इस रिपोर्ट को जारी करता है। इसमें टॉप पाँच कंट्रीज़ हैं, डेनमार्क जो कि पहले नंबर पे, United Kingdom second number, Finland third number, Malta fourth और स्वीडन फाइव।
पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में इंडिया का जो रैंक है वो 180 है, यानी कि इंडिया सबसे निचले पायदान पर है। टोटल 180 कंट्रीज़ का रिपोर्ट लिया गया, मूल्यांकन किया गया, तो उसमें इंडिया जो है वो सबसे लास्ट पायदान पे है। अगर हम इसके नेबर कंट्रीज़ की बात करें तो अफ़गानिस्तान जो है वो 81 नंबर पर, श्रीलंका 132, चाइना 160, नेपाल एक सौ बासठ, पाकिस्तान एक सौ छिहत्तर और बांग्लादेश 177। यानी कि इसके जो भी पड़ोसी देश हैं इंडिया के, वो इससे ऊपर के पायदान पर हैं और इंडिया सबसे निचले पायदान पर। देशों का मूल्यांकन जीरो से 100 के पैमाने पर किया जाता है। तो जीरो सबसे निम्न स्कोर हो गया और हंड्रेड जो है वो सर्वश्रेष्ठ स्कोर हो गया। तो जीरो से अगर हंड्रेड की तरफ बढ़ते हैं तो उसके आधार पर जो है यहाँ पे रैंकिंग किया जाता है। यह सूचकांक जो है वो 11 मुद्दों वाले क्षेत्र यानी कि टोटल 11 एरियाज़ को लिया गया है और उसके आधार पर 40 संकेत हैं जिसके आधार पर इसको बनाया गया है। अगला इंडेक्स है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी कि climate change performance index 2024। ये 2005 से प्रतिवर्ष प्रकाशित होता है। जारी करता German Watch, New Climate Institute and Climate Action Network International द्वारा ये जारी किया जाता है। इसके चार प्रमुख श्रेणियां हैं जिसके आधार पर देशों का मूल्यांकन किया जाता है। सबसे पहला है ग्रीन हैस सबसे पहला है ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, जिसका 40 परसेंट लिया जाएगा, नवीकरणीय ऊर्जा 20 परसेंट, ऊर्जा उपयोग 20 परसेंट और जलवायु नीति 20 परसेंट और इसके आधार पर देशों का मूल्यांकन किया जाएगा। इस रिपोर्ट में पहले तीन स्थानों को रिक्त छोड़ दिया गया है क्योंकि वो इनके क्योंकि कोई भी देश इनके इस श्रेणी में नहीं आए, इसलिए तीन स्थान को छोड़ दिया गया है। चौथा स्थान डेनमार्क को है के लिए है, पांचवा चौथा स्थान डेनमार्क का, पांचवा एस्टोनिया, सिक्स नंबर पे फिलीपींस और सातवें नंबर पे यहाँ पे इंडिया है। टोटल तिरसठ देशों का मूल्यांकन किया गया था जिसमें इंडिया का रैंक सात है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.